Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल में। मेरे इस चैनल पे पूजा पाठ से जुड़ी हर एक वीडियो की लेटेस्ट अपडेट यहाँ मिलती है और मिलती रहेगी रहेगी। तो अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन भी ऑन करके रखिए ताकि मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो फिर ज़्यादा बात न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज मैं बात करने वाली हूँ दुर्गा पूजा कब है, किस तारीख को है और जो नौ दिन है वो किस किस तारीख को है, वो सभी मैं डिटेल में बताऊंगी। साथ ही navratri कब से शुरू हो रही है, इसका क्या महत्व है, सारा कुछ डिटेल में शेयर करूंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सनातन धर्म में navratri को बहुत पवित्र पर्व माना जाता है। navratri के नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में वैसे तो साल भर में चार बार navratri मनाई जाती है। चैत्र और शारदीय navratri के अलावा दो गुप्त navratri भी होती है, लेकिन शारदीय navratri सबसे खास होता है। शारदीय navratri की शुरुआत आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से होती है। navratri के पूरे नौ दिनों तक माँ आदि शक्ति के नौ स्वरूपों शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंदमाता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और सिद्धिदात्री देवी की पूजा की जाती है। मान्यता है कि navratri के नौ दिनों में माता रानी पृथ्वीलोक पर विचरण करने आती है और अपने भक्तों के कष्ट को हर कर उनकी मनोकामना पूर्ण करती है। ऐसे में चलिए जानते हैं इस साल शारदीय navratri की शुरुआत कब से हो रही है। इस साल शारदीय navratri की शुरुआत 15 अक्टूबर 2023 रविवार से हो रही है, जो कि 23 अक्टूबर 2023 मंगलवार तक मनाई जाएगी। 24 अक्टूबर को विजयादशमी और दशहरा का पर्व मनाया जाएगा। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि की शुरुआत 14 अक्टूबर रविवार को रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट से शुरू हो रही है और यह तिथि 15 अक्टूबर रविवार को देर रात बारह बजकर बत्तीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। उदया तिथि को देखते हुए शारदीय navratri 15 अक्टूबर को रविवार से शुरू होगी। इस दिन कलश स्थापना भी किया जाएगा। अब चलिए जानते हैं कि कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त कब है। तो शारदीय navratri की प्रतिपदा तिथि के दिन कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त 15 अक्टूबर को ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक है। कलश स्थापना के लिए केवल छियालीस मिनट का ही समय रहेगा। इस मुहूर्त में आप कलश स्थापन कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि किस तारीख को navratri का कौन सा दिन पड़ रहा है और किस दिन कौन से माता की पूजा होती है। पहला दिन 15 अक्टूबर 2023 इस दिन माता शैलपुत्री की पूजा होती है। नवरात्रि का दूसरा दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है, जो कि 16 अक्टूबर को है। नवरात्रि का तीसरा दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है, जो कि 17 अक्टूबर को है। नवरात्रि का चौथा दिन माँ कुष्मांडा की पूजा होती है, जो कि 18 अक्टूबर को है। नवरात्रि का पांचवा दिन माँ स्कंद माता की पूजा होती है, जो कि 19 अक्टूबर को है। नवरात्रि का छठा दिन माँ कात्यायनी की पूजा होती है, जो कि 20 अक्टूबर को है। नवरात्रि का सातवां दिन माँ कालरात्रि की पूजा होती है, जो कि 21 अक्टूबर को है। नवरात्रि का आठवां दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा होती है, जो कि 22 अक्टूबर को है। और नवरात्रि का नौवां दिन माँ महागौरी की पूजा होती है, जो कि 23 अक्टूबर को है। और दसवां दिन विजयादशमी है, जिसे दशहरा भी कहते हैं, जो कि 24 अक्टूबर को है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और नवरात्रि से जुड़ी कोई भी आपके मन में सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इससे जुड़े जितने भी कन्फ्यूज़न होंगे मैं दूर करने की कोशिश करूँगी। आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.